नमस्कार, आज मैं आपको SHELL MOULDING के बारे में बता रहा हूँ। यह भी SPECIAL CASTING PROCESS के अंतर्गत एक प्रोसेस है। इस प्रोसेस में क्या होता है कि मेटल का पैटर्न लिया जाता है। उस मेटल को पैटर्न, मेटल पैटर्न को हम एक निश्चित टेम्परेचर यानी कि ढाई सौ डिग्री सेंटीग्रेड पे गर्म करते हैं और उसके ऊपर सिलिका सैंड और फेनोलिक रेजिन का कंपाउंड उस पर डालते हैं। इस तरह से क्या होता है कि एक सेल बन जाता है। तो इसमें यहाँ पैटर्न देख रहे हैं, ये डबल और डबल पिन और डबल ग्रुप के द्वारा जोड़ा हुआ है, ये मेटल का पैटर्न है। इसको अलग-अलग बॉक्स में लेके बनाते हैं और बनाने के बाद पैटर्न को गर्म किया, उसके ऊपर ये मिश्रण डाला और इस तरह से सेल बनता है। तो जिसमें फाइन सिलिका सैंड देते हैं और फेनोलिक रेजिन के अंतर्गत हम फिनॉल फॉर्मल्डिहाइड, फॉर्मल्डिहाइड का उपयोग करते हैं, है ना। इस तरह से सेल बन जाता है। तो यानी दो भागों में हम बनाते हैं पैटर्न, दो भागों में अलग-अलग बॉक्स में बना के फिर असेंबल कर देते हैं एक, एक जगह। इस तरह से सेल मोल्ड का कैविटी तैयार हो जाता है। लेकिन अब इसकी विशेषता क्या है वो जानिए। इस, इस प्रोसेस में क्या होता है कि कास्टिंग का जो डायमेंशन है वो एक्यूरेट आता है, एक, उसका एक्यूरेसी सही होता है और चिकना आता है उसका सतह। लेकिन दूसरी ओर इसका क्या है कि ये महँगा प्रोसेस है, इसलिए ये उतना व्यवहार नहीं किया जाता है। इसका आविष्कार सबसे पहले, इसका आविष्कार सबसे पहले जर्मनी में किया गया था द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान, है ना। तो आज आपने SHELL MOULDING के बारे में जाना। SHELL MOULDING में क्या होता है, हम <clears throat> गर्म प्रतिरूप यानी मेटल का जो गर्म प्रतिरूप है उसके ऊपर सिल-, फाइन सिलिका सैंड और फेनोलिक रेजिन का कंपाउंड डाल के इस तरह से सेल का निर्माण करते हैं। तो इस तरह से ये, अ, हर एक प्रकार का कास्टिंग बनाया जा सकता है। असेंबल करके हम यहाँ पे देख रहे हैं कैविटी बनता है, तो फिर जैसे और भी मोल्ड से कास्टिंग तैयार होता है उसी प्रकार इसको तैयार किया जाता है। धन्यवाद।